नमस्कार दोस्तों, अनिल चोपड़ा स्वागत करता हूं आप सबका। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपके साथ एक छोटा सा पॉइंट शेयर करना चाहता हूं और वो पॉइंट है कि dragonfruit का जब फार्मिंग करो तो ऐसे कई ब्रांच टूट जाती है। ये देखिए, यहाँ से टूट गई है और यहाँ से भी टूट गई है ब्रांच, और ये ब्रांच यहाँ से टूट गई है, यहाँ से भी ब्रांच टूट गई है, वो टूट के गिर जाती है या फिर ऐसे मुड़ जाती है। तो ऐसे मुड़ने का रीज़न क्या है, वो बहुत बार किसान मुझे फ़ोटोग्राफ्स भेज के पूछ रहे हैं, तो इसके लिए सोचा कि एक वीडियो आपके साथ ऐसा शेयर कर दूं। तो ऐसा होने का रीज़न ज़्यादातर आप दोस्तों देखोगे तो ये जो ब्रांच है ना, वो एक मैच्योर ब्रांच नहीं है। आप देखो तो आपको मालूम पड़ेगा ये एक वाटर सूट जैसा ब्रांच है या फिर नया लीव्स है जो आने वाली सीज़न में फ्रूटिंग हमें देने के लिए तैयार होता है। तो इतना लंबा सूट हो गया फिर भी वो यहाँ से क्रैक हो गया और इसके बाद यहाँ से देखिए दो स्प्राउट और निकल रहे हैं। मतलब हमें चाहिए नहीं ये स्प्राउट, हमें इस जगह हमें फ्लावरिंग चाहिए, इसकी जगह नया स्प्राउट निकल रहा है। उसका रीज़न है कि ये यहाँ से टूट गया। तो ये टूटता क्यों है, उसका आ, कारण क्या है और उसको हम कैसे रिकवर करें, इसके बारे में ये वीडियो में मैं आपके साथ पूरी डिटेल्स में बात करने वाला हूँ। तो दोस्तों, आप अभी तक हमारे साथ जुड़े नहीं हैं तो हमारे साथ जुड़ने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बगल वाली घंटी को ज़रूर दबाएं ताकि हमारा हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो चले दोस्तों, इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले इसमें नाइट्रोजन युक्त खातर ज़्यादा हो जाता है, तब ऐसा लंबा लंबा लीव्स निकलता है जो मैच्योरिटी पे नहीं जाता और ये स्प्राउट एकदम लंबा हो जाता है, इसमें कुछ मजबूताई नहीं होती है। तो नाइट्रोजन युक्त फर्टिलाइज़र हमें कंट्रोल करके रखना है, ऐसा स्प्राउट निकलता है उस वक्त। और इसके सामने दूसरा है फास्फोरस, पोटाश, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की डेफिशिएंसी भी इसमें हम बोल सकते हैं। और तीसरा है कि ऐसी ब्रांच जहाँ ज़्यादा छांव रहता है जो जो पौधे के ऊपर, वहाँ भी हमें देखने को मिलती है, या फिर नीचे वाले हिस्से में जहाँ से नया फुटाव निकलता है वहाँ वो ब्रांच के ऊपर छांव रहता है, वहाँ पर ऐसा होता है। तो ये ब्रांच वो मैच्योर नहीं होती है, एक स्प्राउट के रूप में कच्ची ब्रांच पूरी लंबी होके फिर बीच में से क्रैक हो जाती है। तो ये मेन कारण है इस ब्रांच को टूटने का, वो मैच्योरिटी पे नहीं है और इसके साथ उसमें न्यूट्रिशन की भी कमी है। तो इसका रिकवरी हम कैसे लाएंगे, तो सबसे पहले जैसे ये ब्रांच ऐसा नया स्प्राउट निकलता है अपने पूरे फार्म में, वो समय में हमें नाइट्रोजन को लाइट करना है, फॉस्फोरस और पोटास को भी साथ में बढ़ाना है, माइक्रो को भी साथ में बढ़ाना है और इसके साथ साथ उसका जो रूट सिस्टम है उसको अच्छा करने के लिए आपको प्रवाहार का भी प्रोडक्ट का उपयोग करना है, जो हमने इस के अंदर पूरा यूज़ करके इसको सही तरीके से करने की कोशिश की है। लेकिन ये एक आपको सैंपल के तौर पे हम बता रहे हैं कि ऐसा भी हो सकता है। दोस्तों, ऐसी ब्रांच टूट जाती है तो हमें नुकसानी क्या होती है? तो सबसे पहले ये जो ब्रांच है वो कट होगी, क्रैक होगी या डैमेज होगी, तो हमारा जो लिप्स एरिया है, कैनोपी एरिया है, वो कम होगा। कैनोपी एरिया कम होगा तो हमें प्रोडक्शन भी कम मिलेगा, क्योंकि यहाँ से अभी हम फ्लावरिंग नहीं ले सकते, इसमें से फ्लावरिंग नहीं मिलेगा। यहाँ से नए स्प्राउट निकलना चालू हो गए तो उसमें से नया फुटाव निकलेगा, फ्लावरिंग नहीं आएगा, ये हमें प्रोडक्शन में लॉस कर सकता है। और इसके साथ दूसरी एक सावधानी ये रखनी है कि ऐसा ही वाटर शूट निकलता है नीचे से। कई बार हम बेजल डोज देते हैं, फर्टिगेशन करते हैं, पानी की प्रॉपर मैनेजमेंट करते हैं, तो नीचे से भी स्प्राउट निकलता है, तो वो स्प्राउट को हमें कट करना है, ऐसा लंबा नहीं बनाना है। क्यों नहीं बनाना है कि जो स्प्राउट है उसको हम लंबा बनाने के लिए जाएंगे तो यहाँ से हमें जो एनर्जी चाहिए वो यहाँ से नहीं मिलेगी और वो पूरा डाइवर्ट हो जाएगी। तो आप देखिए ये जो एरिया है यहाँ पर, तो यहाँ पर आपको कैनोपी एरिया कम दिखेगा, क्योंकि ये जो नीचे आप देखिए ये बड़े-बड़े स्प्राउट हो गए थे, वो हमने कटिंग करवाए। देखिए ये बड़े-बड़े स्प्राउट हो गए, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है और ये हमें नया फ्रूट नहीं देंगे। तो ये जो एरिया है उसमें से कोई नया स्प्राउट निकलता है उसको हम वाटर शूट बोलते हैं, वो वाटर शूट को हमें ये समय में कटिंग करना है। तो दोस्तों ये सावधानी थी। तो ये पॉइंट में इतना ही, आ, मिलेंगे और नई जानकारी साथ अगले नए वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।